हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं करने वाला हूँ Shironeko Project का लास्ट एपिसोड, वो भी हिंदी में एक्सप्लेन। और इस सीरीज़ के बाद मैं बिल्कुल नई एनिमे सीरीज़ को एक्सप्लेन करने वाला हूँ और साथ ही साथ वो एनिमे सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार और इंटरटेनिंग होने वाली है। तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए अब एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि जो नाइट रहते हैं प्रिंस को ले गए, वो कहते हैं कि प्रिंस यहाँ चलिए। और फिर हम लोग को दिखाया जाता है कि जो प्रिंस रहता है वो ब्लैक किंगडम के पैलेस की ओर जाने लगता है, लेकिन तभी अचानक से उसके सामने एडल आ जाता है। एडल को देख के प्रिंस काफी ज्यादा हैरान होता है और फिर एडल कहता है कि मैं बिल्कुल एक डीमन जैसा बन चुका हूँ। और उसके बाद प्रिंस पूछता है कि तुम क्वीन के ऊपर हमला क्यों किए थे। और फिर एडल कहता है तुम किसके बारे में बात कर रहे हो। फिर एडल कहता है कि उसे बेवकूफ बनाना बहुत ज्यादा आसान था। फिर एडल कहता है कि मैं ये कर रहा था क्योंकि किंग को और ज्यादा ताकत चाहिए थी। और उसके बाद एडल कहता है इसके बारे में तो उस बेवकूफ नाइट को भी नहीं पता था। और फिर एडल कहता है हो सकता है कि मुझे किंग ने ही पैदा किया हो। उसके बाद एडल बताता है कि उसने तुम्हें और ग्रोजा को इसीलिए यहाँ से दूर भेज दिया था क्योंकि उसे लग रहा था कि तुम दोनों अपना पाला बदल लोगे और व्हाइट किंगडम की ओर से लड़ोगे। उसके बाद एडल और भी भयानक डीमन के अंदर बदलने लगता है। फिर हमें एडल को दिखाया जाता है जो कि काफी ज्यादा ताकतवर दिख रहा रहता है। और उसके बाद एडल कहता है कि किंग नहीं चाहता था अपना थोड़ा सा भी गार्ड डाउन करना तुम दोनों के खिलाफ। एडल कहता है कि अब बहुत हो गया, चलो अब लड़ते हैं। और उसके बाद प्रिंस कहता है कि तुम जिस तरीके से चीजों को कर रहे हो वो गलत है। उसके बाद एडल कहता है कि तुम मुझे अंडर एस्टिमेट कर रहे हो। फिर उन दोनों की तलवार एक दूसरे से टकराती है जिससे काफी ज्यादा रोशनी निकलती है। फिर प्रिंस अपनी दूसरी तलवार से एडल के ऊपर हमला करता है और उसे लगता है कि एडल मारा गया, लेकिन तभी एडल अचानक से गायब हो जाता है वहां से और उसे आके पकड़ लेता है। उसके बाद वो प्रिंस को स्टैब कर देता है अपनी तलवार से। एडल की तलवार प्रिंस के आर पार हो जाती है, लेकिन तभी प्रिंस अपनी दूसरी तलवार की मदद से एडल की गर्दन को काट देता है। लेकिन एडल पूरी तरीके से नहीं मरा रहता और उसके बाद वो कहता है किंग ने मुझे यहाँ पे तुमसे लड़ने इसलिए भेजा ताकि मैं तुम्हें बिजी रख सकूं। और उसके बाद एडल कहता है कि हमारी जो सारी की सारी सेना है वो पहले ही आसमान से जा चुकी है व्हाइट किंगडम के ऊपर हमला करने। फिर उसके बाद एडल कहता है कि व्हाइट किंगडम ज़्यादा देर तक नहीं बचने वाला। और फिर वो कहता है कि किंग का प्लान ये है कि ना ही ब्लैक किंगडम में कोई बचे और ना ही व्हाइट किंगडम के अंदर, वो हर चीज़ को डिस्ट्रॉय करना चाहता है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि वहाँ पे काफ़ी सारे ब्लैक नाइट आ जाते हैं और प्रिंस के ऊपर हमला करने वाले रहते हैं और प्रिंस भी उनसे लड़ने के लिए आगे बढ़ जाता है। और प्रिंस अपने एक ही हमले से काफ़ी सारे ब्लैक नाइट को मार देता है और वहाँ पे उसकी मदद करने के लिए ग्रोजा भी आ जाती है और वो अपने मैजिक की मदद से उन सभी को मार देती है और वो प्रिंस को वहाँ से जाने के लिए कहती है और प्रिंस वहाँ से चला जाता है। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि प्रिंस दौड़ते हुए वहाँ तक पहुँच जाता है जहाँ पे सारी की सारी फ्लाइंग शिप खड़ी रहती है, लेकिन अभी वहाँ पे एक भी शिप नहीं बची रहती। ये देख के वो काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाता है, लेकिन तभी वो चमकने लगता है और उसके अंदर से एक लाइट निकलने लगती है। असल में ये वही ताकत है जो कि मरते हुए स्कीयर ने इसे दी थी।
एपिसोड वन में। तभी उसके दो बड़े बड़े पंख आ जाते हैं और वो कहता है, इस ताकत की मदद से मैं वहाँ तक जा सकता हूँ। और फिर हमें व्हाइट किंगडम को दिखाया जाता है, जहाँ पे शीमा अपने होश में आ जाती है और होश में आने में उसकी मदद की रहती है आयरिस ने। और उसके बाद शीमा कहती है कि हम लोग मिलकर सभी को प्रोटेक्ट करेंगे। और फिर हमें रून ऑफ फाउंडर को दिखाया जाता है और आयरिस भी वहाँ पे बैठी रहती है। और उसके बाद आयरिस कहती है कि मैं व्हाइट किंगडम को प्रोटेक्ट करने में कामयाब रही। फिर हम लोग को दिखाया जाता है कि जो प्रिंस रहता है वो अपने पंखों की मदद से काफी ज्यादा तेजी से उड़ते हुए व्हाइट किंगडम की ओर आ रहा रहता है और वो कहता है कि मेरा इंतजार करना। वो कहती है यही आखिरी तरीका है डार्कनेस को रोकने का। और फिर हमें दिखाया जाता है कि प्रिंस के रास्ते में काफ़ी ज़्यादा डार्कनेस आती है, लेकिन प्रिंस बहुत ही ज़्यादा गुस्से में रहता है और वो अपने एक ही स्ट्राइक से सारी की सारी डार्कनेस को ख़त्म कर देता है और कहता है कि मेरे रास्ते से हट जाओ। और उसके बाद प्रिंस कहता है कि पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ बहुत ही बुरा होने वाला है। और फिर हमें आयरिस को दिखाया जाता है जो कि कहते हैं कि यही अंत है व्हाइट किंगडम का। फिर हमें प्रिंस ऑफ डार्कनेस को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि मैं आयरिस को प्रोटेक्ट करूंगा। और उसके बाद आयरिस कहती है कि वो डार्कनेस को खत्म कर देगी। और फिर हमें फियर्स ऑफ वैलस को दिखाया जाता है जिन्हें वाइब्रेशन महसूस हो रही रहती है और उन्हें समझ में नहीं आ रहा रहता है कि ये कहाँ से हो रही है। और फिर जो फियर्स रहता है वो कहता है कि आखिर क्वीन है कहाँ। और फिर अचानक से आसमान के ऊपर फाउंडर ऑफ रुइन आ जाता है और उससे काफी ज्यादा रोशनी निकल रही रहती है। और उसे देखने के बाद शीमा कहती है क्या ये सेल्फ डिस्ट्रक्शन है। और तभी थियो कहता है कि ऐसा नहीं हो सकता। और फिर हमें फियर्स को दिखाया जाता है जिसे यकीन नहीं हो रहा रहता कि सेल्फ डिस्ट्रक्शन कर रही है आयरिस। और फिर हमें दिखाया जाता है कि सारी की सारी बिल्डिंग व्हाइट किंगडम की देखते ही देखते गिरने लगती है और फिर पूरा का पूरा व्हाइट किंगडम तबाह हो जाता है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो आयरिस रहती है वो भी नीचे गिरे रहती है क्योंकि उसका पैलेस टूट जाता है। और फिर आयरिस देखती है कि वहाँ पे प्रिंस ऑफ डार्कनेस उड़ता हुआ आ रहा रहता है। उसे देख के आयरिस काफ़ी ज़्यादा चौंक जाती है और उसके बाद रोने लगती है। और उसके बाद आयरिस उसे गुड बाय कहती है। प्रिंस काफ़ी ज़्यादा कोशिश करता है आयरिस का हाथ पकड़ने की, लेकिन वो नहीं पकड़ पाता और आयरिस नीचे गिर जाती है। आयरिस को गिरता हुआ देख के प्रिंस रोने लगता है। और उसके बाद हमें ग्रोजा को दिखाया जाता है जो कि ब्लैक किंगडम के ऊपर खड़ी रहती है और वो देखती है कि ऊपर से व्हाइट किंगडम के टुकड़े गिर रहे हैं नीचे जमीन के ऊपर। तभी हमें किंग ऑफ डार्कनेस को दिखाया जाता है जो कि कहता है कि तुमने ये क्या किया, पूरा का पूरा आसमान और जमीन मेरे सर के ऊपर फेंक दिया। और तभी वहां से अचानक से प्रिंस काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से उड़ता हुआ आता है और उसे देख के किंग को भी काफ़ी ज़्यादा हैरानी होती है। और जो प्रिंस रहता है वो अपने एक ही हमले से किंग को हरा देता है। और उसके बाद वो किंग कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। फिर प्रिंस कहता है कि ये उसकी इच्छा थी। उसके बाद वो कहता है तुम यहाँ से चले जाओ। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि डार्कनेस वहाँ से गायब हो जाती है। और यहीं पे Shironeko Project का एपिसोड नंबर 12 लास्ट एपिसोड और सीजन 1 यहीं पे एंड हो जाता है। और उसके बाद क्रेडिट वगैरह आते हैं। और उसके बाद हमें एक छोटा सा सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एक बच्चा लेटा हुआ रहता है और कहता है कि यहाँ पे रोशनी आ रही है। और ये बच्चा और कोई नहीं प्रिंस ऑफ डार्कनेस रहता है। और साथ ही साथ हमें दिखाया जाता है कि जो फियर्स रहता है वो काफी ज्यादा डरावनी हंसी हंस रहा रहता है, बिल्कुल विलन के जैसे। असल में ये सारी की सारी चीजें हमें सीजन 2 में दिखाई जाएंगी और इसका सीजन 2 कम से कम 2023 में लॉन्च होगा। और जब तक इसका सीजन 2 नहीं आता तब तक आप मेरे चैनल के ऊपर और भी काफी सारे अच्छे अच्छे एनिमे देख सकते हैं, वो भी हिंदी में।
मैंने इस सीरीज़ को काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से एक्सप्लेन किया है और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं ऐसे ही बहुत सारे अलग अलग एनिमे को जल्दी जल्दी एक्सप्लेन करूं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं किसी और नए एनिमे की एक्सप्लेनेशन में।